When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you feel.
तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रिंस और Yuvika Chaudhary के कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप के बारे में। रिसेंटली ना Yuvika Chaudhary अपनी प्रेगनेंसी ब्लॉग्स बना रही है और उस ब्लॉग्स पे काफ़ी ज़्यादा लोग क्रिटिसाइज़ करें प्रिंस को कि वो एक केयरिंग हस्बैंड और एक केयरिंग फादर नहीं है, क्योंकि इन मंथ्स में सबसे ज़्यादा हस्बैंड की ज़रूरत होती है। और युविका के ब्लॉग से पता चल रहा होता है कि प्रिंस उसके साथ भी नहीं रहता, एक ही शहर में दोनों सेपरेट सेपरेट अलग घर में रह रहे होते हैं। प्रिंस कोई भी केयर नहीं कर रहा होता डेली रूटीन में युविका की, और तमाम चीज़ें ना युविका अकेले ही मैनेज कर रही होती। साथ में बहुत सारी और चीज़ों पे भी लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया कि क्या एक्चुअल में इनको आईवीएफ की नीड थी या नहीं। इस तमाम प्रोसीजर को युविका ने अकेले हैंडल किया। साथ ही साथ ना प्रिंस उसके साथ नहीं रह रहा होता। युविका के अकॉर्डिंग कि प्रिंस को पार्टी करना होता है, उसे अपना काम करना होता है और वो डिस्टर्ब ना हो, इसलिए युविका अकेले रह रही है। लेकिन सोचने की बात यह है कि दुनिया भर के आदमी जब उनकी वाइफ प्रेग्नेंट होती है तो उनके साथ रहते हैं, बेशक उन्हें जितना भी काम हो, तो प्रिंस अपने काम को साइड पे क्यों नहीं कर सकता। इसके साथ बहुत सारी और आदतें हैं प्रिंस की जो कि ऑडियंस को अनोइंग लगती हैं, जैसे कि युविका को इग्नोर करना, उसकी केयर ना करना, हर वक्त सेलफोन में मोबाइल में लगे रहना, पार्टी करते रहना और अपनी प्रेग्नेंट वाइफ और होने वाले बच्चे के लिए कुछ भी ना करना। अब आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है? क्या सच में प्रिंस का एटीट्यूड बहुत ज़्यादा केयरलेस है Yuvika Chaudhary की तरफ और अपने होने वाले बच्चे की तरफ? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।